टीचर्स न्यूज़ ना यूट्यूब चैनल पर मैं अमलेंद्र कुमार आप सभी शिक्षक बंधुओं का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, लंच के बाद दो बजे जब दोबारा सुनवाई प्रारंभ हुई तो टीईटी एसटीईटी शिक्षकों की तरफ से माननीय अधिवक्ता प्रशांत भूषण जी ने मोर्चा संभाला और कहा कि आरटीई एक्ट के सेक्शन सात, सेक्शन तेईस और सेक्शन बीस के तहत इन शिक्षकों की रेगुलर कैडर में बहाली होनी चाहिए थी, इसलिए एसएलपी पाँच सौ बहत्तर बटे दो हज़ार अठारह के रिस्पोंडेंट समान काम समान वेतन के साथ सहायक शिक्षक के पद पर समायोजित होने के हकदार हैं। माननीय प्रशांत भूषण जी ने न्यायालय को बताया कि एनसीटीई मात्र एक अथॉरिटी है, वो आरटीई एक्ट के प्रावधानों को परिवर्तित नहीं कर सकती। उन्होंने आगे कहा कि सरकार कहती है टीईटी एक योग्यता है, लेकिन उसके बाद बहाली की प्रक्रिया सरकार ने तय किया है। अब ये शिक्षक किस प्रक्रिया से नियुक्त होकर आए हैं यह महत्वपूर्ण नहीं है। ये लोग सभी मानकों को पूरा करते हैं, इसलिए इन्हें रेगुलर कैडर के समान सारे अधिकार दिए जाने चाहिए। उन्होंने सरकार के वित्तीय बोझ पर बहस करते हुए कहा कि वित्तीय बोझ आर्टिकल चौदह के आड़े नहीं आ सकती। टीटी एसटीटी शिक्षकों की मांग को बुलंद कर लगभग दो बजकर पच्चीस मिनट पर उन्होंने अपनी बात समाप्त की। उसके बाद माननीय अधिवक्ता संजय हेगड़े साहब ने अपनी बहस में कहा कि जिस बीपीएससी से टीचर्स बहाली की बात अटॉर्नी जनरल साहब ने काउंटर एफिडेविट में देकर कोर्ट को उसके कठिनतम स्तर को बताया है, उसमें उन्नीस सौ अंठानवे में
लगभग चार दशमलव तीन चार लाख लोग शामिल हुए।
और पाँच दशमलव आठ एक प्रतिशत लोग सफल हुए, जबकि टीईटी की परीक्षा में सत्ताईस लाख लोग शामिल हुए और मात्र पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत लोग ही सफल हो सके। इससे इस परीक्षा के कठिनतम स्तर को समझा जा सकता है कि कौन सा परीक्षा अधिक कठिन था। और सबसे महत्वपूर्ण यह है कि एनसीटीई ने शिक्षक बनने के लिए पूरे देश में टीईटी अनिवार्य किया है। एनसीटीई के आदेश के अनुसार सरकार ने 31 मार्च 2015 तक न्यूनतम योग्यता में छूट दी, जिसे 3 अगस्त 2017 के विभागीय आदेश से बढ़ाकर 31 मार्च 2019 किया गया, जिसके अनुसार 31 मार्च तक सभी अनट्रेंड को डीएलएड ट्रेनिंग पूरा कर लेना है। अब बिहार में कोई अप्रशिक्षित शिक्षक नहीं है। 2014-16 से लेकर अब तक रेगुलर डीएलएड प्रशिक्षण पूरा कर चुके शिक्षकों का फाइनल परीक्षा बिहार सरकार द्वारा नहीं लेने से शिक्षकों की आर्थिक स्थिति क्षय हुई है। तो दोस्तों, इस तरह से आज की सुनवाई यहीं पर समाप्त हो गई। आज की सुनवाई में अटॉर्नी जनरल वेणुगोपाल राव ने केंद्र सरकार की तरफ से अपना पक्ष रखा। उसके बाद टीटी एसटीटी के तरफ से प्रशांत भूषण जी ने अपना पक्ष रखा। उसके बाद संजय हेगड़े साहब ने शिक्षकों की तरफ से अपना पक्ष रखा। दोस्तों, कल सुनवाई पुनः जारी रहेगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।